जीत के बाद पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी अनुपमा, होगी वनराज शाह की सिट्टी पिट्टी गुम। अनुपमा को कामयाबी मिलने के बाद अब उसकी मुश्किलें और ज़्यादा बढ़ने वाली हैं, क्योंकि अब उसे सिर्फ समाज और परिवार को जवाब नहीं देना है, बल्कि अब उसे मीडिया को भी जवाब देना है। अनुपमा के हर फैसले पर अब सिर्फ उसके आसपास के लोगों की ही नहीं बल्कि इंडियन और अमेरिकन मीडिया की भी नज़र है। अपकमिंग एपिसोड में आप देखेंगे कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में मीडिया अनुपमा से उसके अतीत के बारे में सवाल पूछेगा। अनुपमा सीरियल के मंगलवार के एपिसोड की आखिर में अपकमिंग एपिसोड का प्रोमो वीडियो दिखाया गया है, जिसमें अनुपमा से कुछ ऐसे सवाल किए जा रहे हैं जिन्हें सुनकर न सिर्फ अनुपमा बल्कि शाह परिवार के सभी लोग और अनुज तक परेशान हो जाएगा। प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक रिपोर्टर अनुपमा से पूछेगी कि क्या ये सच है कि आपकी दो दो शादियां हुई थी और दोनों शादियां फेल हो गईं। ये सवाल सुनते ही अनुपमा के चेहरे का रंग उड़ जाएगा। इस कॉन्फ्रेंस को लाइव देख रहा अनुज कपाड़िया अपने आप से कहेगा कि ऐसे सवाल कौन पूछता है। रिपोर्टर अनुपमा से पूछेगी कि हमने तो ये भी सुना है कि आपकी पहली शादी में आपके परिवार वालों ने आपको बहुत दबाकर रखा था। इधर अनुज कपाड़िया परेशान हो रहा होगा और उधर वनराज शाह को मिर्ची लगने लगेगी। वह लाइव टीवी पर रिपोर्टर्स को ऐसे सवाल करते देखकर तिलमिला जाएगा और कहेगा, अब अनुपमा वहां बैठकर गड़े मुर्दे उखाड़ेगी और हमें बदनाम करेगी। बा बापूजी और बाकी लोग भी सोच में पड़ जाएंगे। लेकिन इसी बीच अनुपमा बहुत सधा हुआ जवाब देकर सबको इम्प्रेस कर देगी। अनुपमा को भारी पड़ेगा मीडिया को दिया जवाब। अनुपमा मीडिया से कहेगी, औरत की जिंदगी अक्सर उसकी शादी, तलाक, इसी सब तक सीमित रहती है। अगर पूछना है तो ये पूछिए ना कि मुझ जैसी कम पढ़ी लिखी औरत, जो कि अंग्रेजी भी कच्ची पक्की बोलती है, वो जब अमेरिका आई तो उसे क्या क्या परेशानियों का सामना करना पड़ा। अनुपमा मीडिया को करारा जवाब देते हुए कहेगी, मैं आप लोगों को अपनी पर्सनल जिंदगी की चाट नहीं परोसने वाली हूँ। फैन थ्योरीज की माने तो अनुपमा को यह जवाब महंगा पड़ सकता है, क्योंकि ऐसे में मीडिया उसके खिलाफ होता नजर आ सकता है।
फिलहाल आपकी क्या राय है इस खबर के बारे में, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।